बात करेंगे इस समय ब्रहन मुंबई महानगर पालिका के कमिशनर इकबाल सिंग चहल की जिन्होंने उन तमाम बाबा साहिब आमबेडकर के समर्थकों से अवाहन किया है अपील की है कि आप 6 दिसम्बर को दादर के चैत भूमी की पास ना जाएं चुकि आपको बता दे कि 6 दिसम्बर को भारती समविधान के रचे इता डॉक्टर भीमराव बाबा साहिब आमबेडकर के पूर्णेति थी है हर साल की तरह इस साल भी अंदेशा है बीमसी कमिशनर को की बड़ी संख्या में लोग जूटेंगे चैत भूमी पर लेकिन कोविड महामारी के चलते लोगों का आना बेहत खतरनाक साबित हो सकता है लेहाजा बीमसी कमिश्टर इकबाल सिंग चहल ने तमाम लोगों से ये अपील की है कि आप दादर चैत भूमी की तरफ 6 दिसम्बर को ना जाएं नमस्कार भारतिय समयधान के निर्माता परम पूजनिये बरत अतना डॉक्टर बाबा संबेटकर सही माइने में योग पुरुष थे उनकी महानता और उनके विचारों की मौलिक्ता शब्दों में ब्यान करना बहुत कठिन है पिछड़े वर के उनुते के लिए उनने अप बाब वापस हम बेटकर के प्रती अपनी श्रद्धा रिक्त करने के लिए उन्हें नमन करने के लिए हर साल महापरी निर्वान दिवस यानि छे डिसमबर को लाकों होने आई मुंबई में दादर में चैते मुमी पर आते हैं प्रतु इस वर्ष क्रोना संक्रमन की चलते प्रतूरों की मृती हो चुकी है कि मंबई में दस-दर से उपर लोगों की मrudo हो चुकी है है करोना घखतरा अभी वह कायम है इसलिए मेरा अनुरुद है कि इस साल आप चैते मुमी पर ना आएं इस साल सरकार की और से मानु अन्दना परदान की जाएगी चैते मुमी पर और हेलिकॉप्टर से चैते मुमी पर फूलों की बसात की जाएगी इस कारिक्रम को फेस्बुक, ट्वीटर, यूट्यूब और दूरदर्शन से लाइफ दिखाया जाएगा आप सब अपने अपने घर बैठकर कारिक्रम देखकर डॉक्टर बावासाम बेड़कर को अभवाजन कर सकते हैं मेरी आपसे प्रार्तना है, इस वर्ष आप चैते मुमें पर ना आते हुए, अपने घरों में बैठकर डॉक्टर बावासाम बेड़कर के प्रती अविवादन कीजिए और मुंबई मानगरपाली का किसा सहकारे करिए